हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? गुड आफ्टरनून है भाई, ठीक है, और स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Earth Affairs पर। तो मेरे सभी साथी एक बार जुड़ जाएं और उसके बाद जितने भी आज की चीजें हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो मेरे जो भी साथी यहां पर मुझे देख रहे हैं एक बार बता दीजिएगा कि सारी चीजें आप लोगों को क्लियर हैं, और सेशन का जो लिंक है वो शेयर कर दीजिएगा दूसरे सभी साथियों के साथ में, ठीक है। तो मैं भी ताकि आप लोगों को जो है एक बार ये लिंक शेयर कर दूं। आ जाओ फटाफट से, ठीक है, एक बार शेयर वेयर कर दूंगा मैं। तो शेयरिंग इज केयरिंग, अगर आप किसी की केयर करते हो तो शेयर कर दो उसको फटाफट से, ठीक है। Good afternoon, good afternoon, good afternoon, प्यारी सी गुड आफ्टरनून होनी चाहिए भाई, ठीक है। ये मैंने यहां पे शेयर कर चुका हूं, अब जल्दी से दूसरी जगह आ जाओ। कैसे हो? चलिएगा, ठीक। तो आ जाएं सभी लोग। अर्पिता पाल हैं, संगीता मलिक हैं, सीडीएस लवर, मनन झा, लता यादव, स्वीटी शर्मा, काजल हैं, अनुराग हैं, संजना है, गोल्डी यादव हैं, और जितने भी मेरे साथी अभी मुझे देख रहे हैं फटाफट से आ जाओ। 300 क्वेश्चन है और 300 क्वेश्चन को इस मैराथन में हम खत्म करने वाले हैं, ठीक है। आपके एग्जाम से पहले, कोई भी एग्जाम है उससे पहले आप इसको बढ़िया से कर जाओगे तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी, ठीक। चलिएगा, तो सेशन को शुरू कर दिया जाए। शुरू करने के साथ मेरे दोस्तों यहां पर देखिएगा, ये डेली सुबह कितने बजे होता है? 7 बजे। ताजा ताजा आ जाओ एक बार फटाफट से। गुड आफ्टरनून पप्पू जी। चलिएगा, ये क्वेश्चन कल मैंने आप लोगों को होमवर्क में दिया था जिसका आंसर बेहद ही कम लोगों ने दिया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किसकी स्मृति में प्रसिद्ध कुतुबुद्दीन कुतुब मीनार कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा बनवाया गया था? तो दोस्तों जो हमारे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी थे उनके याद में कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया गया था, ध्यान रखिएगा। आज मैराथन क्लास है तो 300 क्वेश्चन आज हम यहां पर करने वाले हैं, तो आज हमारे क्वेश्चन जो है 500 तक चले जाएंगे। आ जाइएगा फटाफट से जल्दी से मेरे प्यारे सभी साथी।
दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था? तो किसका योगदान कुतुब मीनार में नहीं था? इल्तुतमिश का, कुतुबुद्दीन ऐबक का, ग्यासुद्दीन तुगलक का या फिरोज शाह तुगलक का? तो जब भी आएगा तो मेरे दोस्तों ध्यान से समझिएगा, जिसका योगदान नहीं था, तो जिसका योगदान नहीं था ग्यासुद्दीन तुगलक का योगदान मेरे दोस्तों किसमें नहीं था? आप लोगों की कुतुब मीनार में उसका योगदान नहीं था। ये चीजें मैंने आपको पढ़ा रखी और आपने पढ़ रखी है। कुतुब मीनार कहां पर स्थित है? कुतुब मीनार कहां पर स्थित है? दिल्ली, गाजियाबाद, नोएडा या गुरुग्राम में? तो कुतुब मीनार मेरे दोस्तों अगर आपको मालूम है तो कहां पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। कहां पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। इस चीज को ध्यान में रखिएगा। <clears throat> आगे चलते हैं, किस शताब्दी में दिल्ली का कुतुब मीनार बनाया गया था? तो दिल्ली का जो कुतुब मीनार है वो किस शताब्दी में बनाया गया था? बारहवीं में, तेरहवीं में, चौदहवीं में या ग्यारहवीं शताब्दी में? तो जब भी आपसे पूछा जाएगा दिल्ली में कुतुब मीनार मेरे दोस्तों बारहवीं शताब्दी में बनाया गया था। कौन सी शताब्दी में? बारहवीं शताब्दी में बनाया गया था। यह चीज आपको ध्यान में रखनी है। ईयर जल्दी से बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि 1100 कितना था। कल ही बताया था मैंने आपको, कल के सेशन में बताया था कि 1100 कितना बताया था, कमेंट करिएगा जब मैंने बोला था कि बारहवीं सदी की बात हो रही है। कुतुब मीनार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? मतलब कौन सा जो है सत्य नहीं है दोस्तों? यह इल्तुतमिश द्वारा पूरी कराई गई थी, पहला पॉइंट है हमारे सामने। यह एक चार मंजिली संरचना है मेरे दोस्तों, दूसरा पॉइंट है। यह ऊपर की ओर इसकी परिधि क्रम से कम होती गई है, तीसरा पॉइंट है। और प्रारंभिक तीन मंजिलों की अधियोजना से भिन्नता है मेरे दोस्तों। तो जब हम यहां पे बात करते हैं मेरे दोस्तों तो यहां पर पहला पॉइंट हमारा सत्य हो जाता है, यह चार मंजिली संरचना है, यही गलत है। बताइएगा कितनी मंजिल है इसके अंदर, और ऊपर की ओर कम होती जा रही है, बिल्कुल सही है। और मेरे दोस्तों there is a difference in the plan of initial three floor, तो थ्री फ्लोर के प्लान में थोड़ा सा डिफरेंस है मेरे दोस्तों, क्योंकि भाई वो बीच में रुक गई थी। तो यहां पे जल्दी से बताइएगा कि कितने मंजिल है मेरे दोस्तों। चलिएगा आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन पर मेरे दोस्तों। कुतुब मीनार के पास स्थित मेहरौली पिलर, कौन सा पिलर है? मेहरौली पिलर प्राथमिक रूप से किस कारण से प्रसिद्ध है? मेहरौली पिलर का प्रसिद्ध होने का कारण क्या है? लोक प्रसिद्ध ऊंचाई के कारण, पत्थर पर हुई कटाई की कारीगरी के कारण, उत्कृष्ट गुणवत्ता की इस्पात के कारण या शीर्ष पर बुद्ध की मूर्ति के कारण। तो दोस्तों ध्यान से समझना, due to excellent quality of steel मेरे दोस्तों, due to excellent quality of steel Mehrauli pillar आप लोगों का इसलिए बड़ा फेमस है, बड़ा जाना जाता है, उसको ध्यान में रखिएगा। लोहे स्तंभ कहां पर है? तो लोहे स्तंभ मतलब आयरन पिलर की बात हो रही है, और जब आयरन पिलर की बात हो रही है तो दोस्तों कुतुब मीनार भव्य भवन समूह में, हुमायूं का मकबरा, लाल किला भवन समूह या महाबोधि मंदिर मेरे दोस्तों। तो जब भी कभी आपसे पूछा जाएगा कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स, ठीक है, तो जो आयरन पिलर है वो कहां पर है? कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स, कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा मध्यकालीन दिल्ली में सात शहरों की स्थापना कहां पर की गई थी? तो मध्यकालीन दिल्ली में मेरे दोस्तों सात शहरों की स्थापना कहां पर की गई थी? तुगलकाबाद, सीरी, मेहरौली या हौज खास मेरे दोस्तों। तो जल्दी से बता दीजिएगा, seven cities established by, answer आ जाएगा मेहरौली। वही वाला एरिया था मेरे दोस्तों, मेहरौली, कुतुब मीनार, वही वाला एरिया आपका जो है पास में पड़ता है, याद रखिएगा, ठीक है। <clears throat> कुतुबुद्दीन ऐबक का सहायक सेनापति कौन था भाई? कुतुबुद्दीन ऐबक का सहायक सेनापति, चार नाम आपके सामने है, बख्तियार खिलजी, ताजुद्दीन यादलोज, इख्तियारुद्दीन या नसीरुद्दीन क्वाचा। तो दोस्तों जब भी हम कुतुबुद्दीन ऐबक के सहायक के बारे में बात करेंगे तो यहां पे क्या आंसर बनेगा आप सभी लोगों का? बख्तियार खिलजी। क्या बन जाएगा? बख्तियार खिलजी। कहां पर है बख्तियार खिलजी? ये रहा बख्तियार खिलजी, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन का सहायक सेनापति बख्तियार खिलजी, ठीक है। तेरहवीं सदी में बख्तियार खिलजी ने बंगाल के किस राजा को पराजित किया था? तो बख्तियार खिलजी ने बंगाल के किस राजा को पराजित कर दिया था? महिपाल को, लक्ष्मण सेन को, शशांक को या गृहवर्मन को? तो जब भी मेरे साथियों हम बंगाल के बारे में बात करते हैं तो हमें याद आता है लक्ष्मण सेन। किसका नाम याद आता है हमें? लक्ष्मण सेन का नाम। तो जब हमें लक्ष्मण सेन का नाम हमें याद आएगा तो मेरे दोस्तों तेरहवीं शताब्दी में किसने किया था? हमारे बख्तियार खिलजी ने इसने कर दिया था, याद रखेंगे, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला, नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला पहला मुस्लिम साहसी कौन था? कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था, मोहम्मद बिन तुगलक था, मोहम्मद बिन बख्तियार था या मोहम्मद बिन कासिम? तो जिसने मेरे दोस्तों नालंदा को क्या किया था, पहली बार मेरे दोस्तों नष्ट किया था? वो मुस्लिम साहसी मोहम्मद बिन बख्तियार। कौन था? मोहम्मद बिन बख्तियार, याद रख लेंगे। ये क्वेश्चन है डायरेक्टली पेपर में, हर क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है दोस्तों। निम्नलिखित में से किसने पंजाब के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक से संघर्ष किया? तो पंजाब के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक से संघर्ष किसने किया था मेरे दोस्तों? ताजुद्दीन ने, इख्तियारुद्दीन, नासिरुद्दीन क्वाचा या इनमें से कोई नहीं। तो जब भी कभी आपसे पूछा जाएगा तो पंजाब के लिए जो संघर्ष था मेरे दोस्तों वो किससे किया था? तो ये ताजुद्दीन यालदोज से। किससे? ताजुद्दीन यालदोज से, ताजुद्दीन यालदोज से। बिल्कुल देवेंद्र जी सही कह रहे हैं, ठीक है। पोलो या चौगोन खेलते समय किसकी मृत्यु हुई थी? तो दोस्तों पोलो खेलते हुए, पोलो नहीं होता वो, ठीक है, खेलते वक्त किस सुल्तान की मृत्यु हो गई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की, बलबन, इल्तुतमिश या नसीरुद्दीन मोहम्मद। तो अभी तक जिसका जिक्र चल रहा था, किसका जिक्र चल रहा था? कुतुबुद्दीन ऐबक का। भाई खेलते खेलते मर गया था, ठीक है, खेलते खेलते जो है उसकी मृत्यु हो गई थी, हार्ट अटैक आ गया था, दिल फेल हो गया था, दिल का दौरा पड़ गया था। चलिएगा आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। कुतुबुद्दीन ऐबक को कहां दफनाया गया था? कुतुबुद्दीन ऐबक को कहां दफनाया गया था भाई? तुर्कमेनिस्तान, दिल्ली, आगरा या लाहौर में? तो मेरे दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा जब भी कुतुबुद्दीन ऐबक को मेरे दोस्तों दफनाने की बात आएगी तो कहां दफनाया गया भैया? राजधानी किसको मानता था वो अपना, ठीक है, तो जल्दी से बता दो कहां पे दफनाया गया था। तो मेरे साथियों उसको लाहौर में दफनाया गया था, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक के पुत्र का क्या नाम था? कुतुबुद्दीन ऐबक के पुत्र का नाम बता दो। इल्तुतमिश, नसीरुद्दीन या रुकनुद्दीन या आरम शाह। तो आंसर करेंगे मेरे दोस्तों, जल्दी से बता दीजिएगा। जब भी हम बात करेंगे तो ये जो कौन था, कुतुबुद्दीन ऐबक था, इसका अगर हम बात करेंगे तो ध्यान से समझिएगा, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो जल्दी से बता दो कौन था इसका पुत्र? तो इसका पुत्र आरम शाह मेरे दोस्तों, निकम्मा, ठीक है। आरम शाह कितने महीने तक सिंहासन पर रहा था? थोड़े से टाइम ही रहा था। ये अक्सर बहुत सी, मतलब जब हम शॉर्ट नोट्स पढ़ते हैं ना तो आरम शाह का नाम हमें कहीं पढ़ने को नहीं मिलता, लेकिन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो आरम शाह कितने महीने तक सिंहासन पर रहा था? तो दोस्तों छह महीने, आठ महीने, दस महीने, सात महीने। तो ये आप लोगों का जो है आठ महीने के आसपास जो है सिंहासन इसने संभाला था, याद रखिएगा। आरम शाह की हत्या किसने कर दी थी? आरम शाह की हत्या किसने कर दी थी? तो आरम शाह की हत्या जो की थी इल्तुतमिश ने, नसीरुद्दीन, इख्तियारुद्दीन या ताजुद्दीन ने। तो दोस्तों एक ही बंदा था जो उसके बाद में आया था, इल्तुतमिश ने। तो आरम शाह की हत्या जो कर दी थी वो इल्तुतमिश ने कर दी थी। ये बात आपको मालूम होनी चाहिए, ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है।
सुल्तान बनने से पूर्व इल्तुतमिश कहां का सूबेदार था? तो सुल्तान बनने से पूर्व क्या ये सूबेदार था? बिल्कुल था। कहां का सूबेदार था दोस्तों? तो यहां पे बदायूं, अजमेर, ग्वालियर या बयाना। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा ये बदायूं का सुल्तान था। कहां का भैया? बदायूं का, ठीक है। तो बदायूं का सूबेदार था जो बाद में आप लोगों का सुल्तान बना था, याद रखेंगे। कुतुबुद्दीन के बाद आरम शाह, आरम शाह के बाद इल्तुतमिश, ठीक है। निम्नलिखित कुछ लोग जब शॉर्ट नोट पढ़ते हैं तो कुछ लोग ना डायरेक्टली कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में इल्तुतमिश का नाम लेते हैं, ये गलत है, ठीक है। चलिएगा, दिल्ली में निम्नलिखित में दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्न सुल्तान कौन था? प्रभुता संपन्न सुल्तान मेरे दोस्तों सोबर्जियन सुल्तान कौन था? मतलब जिसकी प्रजा भी जिसके कहने में थी, राज्य भी था, प्रजा भी थी, तो कौन था? वो हमारा इल्तुतमिश था, ठीक है। तो जो प्रभुता संपन्न सुल्तान था वो इल्तुतमिश का नाम आता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा, दिल्ली सल्तनत का प्रथम वैधानिक सुल्तान कौन था? तो ये बढ़िया रिवीजन है आप लोगों का, सारी क्वेश्चन, हर तरह का क्वेश्चन आपको यहां पे हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, दिल्ली सल्तनत का प्रथम वैधानिक सुल्तान कौन था? वैधानिक मतलब अगर हम बात करें लीगल तौर पे, तो लीगल तौर पे जो हमारा बना था उसका नाम फिर से वही आएगा, इल्तुतमिश का नाम ही आएगा, ठीक है। तो लीगल में इल्तुतमिश ही आएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा, इल्तुतमिश गद्दी पर कब बैठा था भाई? इल्तुतमिश गद्दी पे कब बैठा था? तो बता सकते हैं इल्तुतमिश गद्दी पे कब बैठा था? 1210, 11, 9 या 12 में। तो आंसर जो बनेगा 1211 में, क्योंकि 1210 में तो उसकी मृत्यु हुई थी, आठ महीने फिर वो आराम शाह ने आराम किया था और उसके बाद ये 11 के स्टार्टिंग में ही बैठ गया था, ठीक है। 10 में तो उसकी मृत्यु हुई थी जैसा कि आपको मालूम है, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सी इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी थी? ठीक है, तो इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी लाहौर, आगरा, बदायूं या दिल्ली। तो जब हम बात करेंगे तो इसने दिल्ली शिफ्ट कर लिया था, तो ये दिल्ली क्या थी मेरे दोस्तों? इल्तुतमिश की सल्तनत के टाइम पे राजधानी थी, ठीक है। तो ये चीजें समझ में आ रही है, क्लैरिटी मिल रही है, क्वेश्चन को समझ में आ रहा है, अपना थॉट प्रोसेस को क्लियर करिएगा, ठीक है। सल्तनत के निम्नलिखित सुल्तानों में किसने सर्वप्रथम अपनी राजधानी दिल्ली स्थानांतरित की थी? तो दिल्ली मेरे दोस्तों जो स्थानांतरित की थी, दिल्ली जो स्थानांतरित की थी, बता दीजिएगा मेरे दोस्तों, तो ये बलबन, आराम शाह, इल्तुतमिश या कुतुबुद्दीन ऐबक। तो इसने ही मेरे दोस्तों इल्तुतमिश ने क्या की थी, आप लोगों की जो राजधानी है वो दिल्ली स्थानांतरित की थी। कहां की थी? दिल्ली स्थानांतरित की थी, ठीक है। बढ़िया, वेलकम अखिलेश जी, जल्दी से और कोई बात हो तो बता दीजिएगा जल्दी से फटाफट। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नियमित मुद्रा जारी करने वाला, दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था?
तो जल्दी से बता देंगे फटाफट से, दिल्ली का प्रथम सुल्तान जिसने दिल्ली को एक राजधानी भी घोषित कर दिया, नियमित मुद्रा भी जारी कर दी, तो एक ही बंदा है, कौन? इल्तुतमिश। ठीक है, क्वेश्चन सारे मैंने साथ रखे हैं ताकि आराम से हर क्वेश्चन को आप पढ़ सको, हर चीजों को आप बता सको। ठीक है, भारत में चांदी का सिक्का टंका जारी करने वाला कौन मध्यकालीन शासक था? तो टंका क्या था? चांदी का सिक्का। तो चांदी के सिक्के को क्या कहते थे? टंका कहते थे। और इसको जारी करने वाला कौन था? The one and only Iltutmish. Balban नहीं आएगा, ठीक है, तो the one and only Iltutmish. ठीक, चलिएगा। सरोजनी नायडू द्वारा किसे हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत कहा गया है? तो सरोजनी नायडू द्वारा किसे हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत कहा गया है? तो हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत कौन है? मोहम्मद अली जिन्ना, अब्दुल गफ्फार खान, शौकत अली या मौलाना आजाद। तो एक ही बंदा बनता है यहां पे, मोहम्मद अली जिन्ना हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत कहा गया है सरोजनी नायडू के द्वारा। जिन्ना जिन्ना जिन्ना, बहुत बढ़िया। चंपारण और खेड़ा सत्याग्रह किसके नेतृत्व में हुए थे? चंपारण और खेड़ा सत्याग्रह किसके नेतृत्व में हुए थे? अब आ जाइएगा फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर बताने। ठीक है, इस क्वेश्चन पे मैंने कल भी आपको समझाया था, फिर से आपको समझाने की जरूरत है। ठीक है, तो कुछ चीजें मैं आपको समझा देता हूं, लाइक वाइक कर दो फटाफट से, सेशन को शेयर वेयर कर दो। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बताऊं, कल मैंने पढ़ाया था कि जो खेड़ा का सत्याग्रह था वो किसने इनिशिएट किया था, लेकिन यहां पे इनिशिएट की बात नहीं हो रही, यहां पे किसके नेतृत्व में था? तो एम के गांधी, एम के गांधी, मोहन चांद, मोहन चंद, मोहनदास करमचंद गांधी। ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम के पारित होने से किस सुधारक का संबंध था? तो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम से किसका संबंध था? विधवा पुनर्विवाह अधिनियम से स्वामी विवेकानंद, राजा राममोहन राय, ईश्वरचंद विद्यासागर या रामकृष्ण परमहंस। तो यहां पर मेरे दोस्तों आंसर क्या बनेगा? ईश्वर चंद्र विद्यासागर। राजा राममोहन राय का नाम सती प्रथा को खत्म करने के लिए आता है, लेकिन यहां पर मेरे दोस्तों विधवा पुनर्विवाह के बारे में बात हो रही है। ठीक है, कांग्रेस का ऐतिहासिक 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो 1916 में जो लखनऊ अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? एनी बेसेंट ने, मदन मोहन मालवीय ने, अंबिका चरण मजूमदार ने या सुभाष चंद्र बोस ने? तो जब अगर आपसे पूछा जाएगा तो मेरे दोस्तों क्या आंसर बनेगा? अंबिका चरण मजूमदार। क्या है? अंबिका चरण मजूमदार। ठीक है, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस तो पहले इलेक्टेड बने थे 1939 में, कल ही पढ़ाया था, याद आ गया होगा।
भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसने किया था? तो टोकन करेंसी मेरे दोस्तों जो हमारा सांकेतिक मुद्रा है उसका चलन किसने किया था? तो सबसे पहले जो हमारा मेरे दोस्तों सांकेतिक मुद्रा के बारे में अगर मैं यहां पे बात करूंगा तो जल्दी से बता दीजिएगा सर उसका जो है किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने। ठीक है, तो सांकेतिक मुद्रा टोकन करेंसी कौन? तुगलक, तुगलक, तुगलक याद रखेंगे, नॉट इल्तुतमिश, इट्स तुगलक। ठीक है, किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने। आपकी जो सांकेतिक मुद्रा टोकन मनी हम उसको कहते हैं, टोकन करेंसी कहते हैं। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक ने किस योजना के तहत यह सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन करवाया था भाई? वो कौन सी योजना थी मेरे दोस्तों? फर्स्ट, द्वितीय, तृतीय या पंचम? ठीक है, तो किस योजना के तहत उसने करवाया था? तो जल्दी से बता देंगे फटाफट से। तो जब भी पूछा जाएगा तो जो तृतीय योजना थी उसके तहत मेरे दोस्तों क्या कराया था? सांकेतिक मुद्रा का चलन करवाया था। ठीक है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम एक वस्त्र निर्माणशाला स्थापित किया? तो दोस्तों एक वस्त्र निर्माणशाला या टेक्सटाइल आप कह सकते हो। ठीक है, तो टेक्सटाइल फैक्ट्री, टेक्सटाइल मिल सबसे पहले किसने लगाई थी? दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले मेरे दोस्तों टेक्सटाइल फैक्ट्री को किसने लगाया था? तो टेक्सटाइल फैक्ट्री को अलाउद्दीन खिजली, खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, जलालुद्दीन, फिरोज शाह तुगलक। तो मेरे दोस्तों वही बनेगा एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक है, किस सुल्तान ने सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया? सती प्रथा को रोकने का प्रयास किसने किया था भाई? अलाउद्दीन खिलजी ने, तुगलक ने, जलालुद्दीन ने, फिरोज शाह ने। सती प्रथा को रोकने का जब नंबर आया था तो कौन आगे आया था? तो दोस्तों यहां पे मोहम्मद बिन तुगलक ही आगे आया था सती प्रथा को रोकने के मामले में। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए नए विभाग का आरंभ किया था। बताओ तो ये क्या है? मोहम्मद बिन तुगलक है, इसने कृषि के विकास के लिए किस नए विभाग का आरंभ किया था? ठीक है, किस नए विभाग का आरंभ किया था? दीवाने अशरफ का मेरे दोस्तों, दीवाने आप लोगों का रिसालत का, दीवाने अमीर को ही, या मेरे दोस्तों दीवाने मुस्तखरज। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा किसके लिए, कृषि के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, विकास के लिए, जो था दीवाने अमीर को ही। ठीक है, तो दीवान ए अमीर को ही, दीवान ए अमीर को ही जो था ये कृषि के विकास के लिए था। बाकी तीन भी आगे आएंगे तो जो आपको मिलेंगे। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक ने दीवाने कोही नामक एक नए विभाग का सृजन किया, इसका क्या कार्य था? अब क्वेश्चन को उल्टा कर दिया है, तो कार्य क्या था? भू राजस्व का बकाया, परती भूमि को कृषि योग्य बनाना, मेरे दोस्तों उदंड सरदारों को दंडित करना, राजस्व अधिकारों का पर्यवेक्षण करना। तो जैसा कि अभी बताया, दीवाने को ही किसके लिए था? कृषि के लिए था, एग्रीकल्चर के लिए था। तो एग्रीकल्चर में क्या था कि परती भूमि को कृषि योग्य बनाना, जो आप लोगों की भूमि खराब है उसको कृषि योग्य बना देना, ये चीज आपको यहां पे ध्यान में रखनी है, ठीक है। चलिएगा, दिल्ली के किस सुल्तान ने एक पृथक कृषि विभाग की स्थापना की थी और फसल चक्र की योजना बनाई थी? तो एक पृथक कृषि विभाग की स्थापना की और फसल चक्र की योजना बनाई थी। फसल चक्र मतलब जो हमारा एक साइकिल होता है क्रॉप्स का, मतलब फसलों का, उसके बारे में योजना को तय किया था। तो कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक था। किस सुल्तान ने कृषि के विकास के लिए निर्धन किसानों को, ठीक है मेरे दोस्तों, तकाबी बाटी जिसे सोंधर कहते थे, ठीक है दोस्तों ध्यान से समझना, निर्धन किसानों को, ठीक है, जो आपकी तकाबी, ठीक है, टका, टका से क्या बन रही है? टकाबी बन रही है, होता नहीं ढाका टका ढाका टका ढाका टका, कितने टका का है ये, ठीक है, टकसाल। तो मेरे दोस्तों टकाबी को पुअर के बीच में दिया था, निर्धन किसानों को टकाबी बांटी थी। अलाउद्दीन खिलजी ने, बलबन ने, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। तो जब भी किसानों के बारे में ज्यादातर बातें आएंगी तो एक ही आंसर बनेगा मेरे दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक। ये किसानों के बारे में बातें हैं, ठीक है, चलिएगा। तो ये सारी चीजें हैं। अमीर ए शादो की नियुक्ति करने वाला पहला सुल्तान कौन था? अमीर ए शादो, ठीक है, तो अमीर ए सादो की नियुक्ति करने वाला पहला सुल्तान कौन था बता दीजिएगा। तो अमीर ए सादो की नियुक्ति करने वाला पहला सुल्तान भी मोहम्मद बिन तुगलक था। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक था, याद रख लीजिएगा, जरूरी है, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने चचेरे भाई फिरोज तुगलक को कौन से पद पर नियुक्त किया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है, चचेरे भाई फिरोज शाह तुगलक को, ठीक है, कौन से पद पे नियुक्त किया था? अमीर सादो, दीवाने कोही, नायब बारबक या बारी दे मुमालिक, ठीक है, चलिएगा। तो ये चीजें हैं जो कि आप लोगों को यहाँ पे ध्यान से समझनी है, क्लियर हो रही है सारी चीजें, ठीक है। तो दोस्तों जब भी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आप लोगों का जो आंसर है वो क्या बनेगा? नायब बारबक मेरे दोस्तों। तो जो उसका भाई था फिरोज शाह तुगलक, उसको नायब बारबक, नायब बारबक, नायब बारबक, ठीक है, कि उस पे आप लोगों का क्या है, नियुक्त किया था। रतन नाम के हिंदू को किसके शासनकाल में राजस्व अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया था? तो रतन नाम का एक हिंदू था, किसके शासनकाल में राजस्व अधिकारी, रेवेन्यू ऑफिसर आप लोगों का बनाया गया था? तो एक ही आंसर बनता है मोहम्मद बिन तुगलक। तो काफी देर से क्या चल रहा है, तुगलक तुगलक तुगलक, यही चल रहा है काफी देर से, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है, जरूरी है।
ओके, रतन नाम के। दिल्ली का कौन पहला मुस्लिम शासक सुल्तान था जिसने होली त्योहार को सार्वजनिक उत्सव का रूप दिया था? तो सार्वजनिक उत्सव का दिया था किसको? होली को। तो होली को सार्वजनिक उत्सव के रूप में भाग लिया था मुबारक शाह खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक। तो होली को सार्वजनिक किसने किया था भाई? होली को सार्वजनिक किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने ही होली को सार्वजनिक किया था। इन सभी चीजों को पढ़ते रहिएगा, ठीक है। अगला है, किस शासक ने सिंचाई तथा लोक निर्माण कार्य का पर्याप्त धन ध्यान दिया था? तो सिंचाई पर और पीडब्ल्यूडी पर मेरे दोस्तों, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट पर और सिंचाई पर प्रॉपर उसने ध्यान दिया था। तो वो देने वाला कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक या फिर मेरे दोस्तों कोई और? तो फिरोज तुगलक था, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का क्या था? सिंचाई पर, लोक निर्माण कार्य पर प्रॉपर ध्यान देने वाला कौन था? फिरोज तुगलक था, ठीक। तेरह सौ उनतीस और तेरह सौ तीस के बीच किसने तांबे के सिक्कों के रूप में प्रमाण स्वरूप मुद्रा प्रचलित की थी? तो तांबे के सिक्के चलाए थे, ठीक है। थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था चांदी के सिक्के, अब हम तांबे के सिक्के। तो तेरह सौ उनतीस तेरह सौ तीस के बीच तांबे के सिक्के जो चलाए गए थे, जब हम उसके बारे में बात करेंगे तो आंसर क्या बनेगा? यहां पे फिर से मोहम्मद बिन तुगलक बन जाएगा। तूती ए हिंद अमीर खुसरो का जन्म कहां हुआ था? तूती ए हिंद अमीर खुसरो का जन्म दोस्तों जल्दी से बता दें, तूती ए हिंद अमीर खुसरो, अमीर खुसरो कभी मेरे दोस्तों, ठीक है, तो जल्दी से बता दीजिएगा तूती ए हिंद अमीर खुसरो का जन्म कहां हुआ था? तो जब भी आपसे पूछा जाएगा तो सभी को पता है मेरे दोस्तों कहां पे, पाटली पट्टी पटियाली, ठीक है, तो यह है पटियाली, पटियाली में अमीर खुसरो का जन्म हुआ था, याद रखेंगे, that is C option. Amir Khusro कौन था? कवि था, नाटक का लेखक था, चित्रकार था या वास्तुकार था? तो अमीर खुसरो कौन था? अमीर खुसरो बताइएगा, अमीर खुसरो कौन था? जब हम अमीर खुसरो के बारे में बात करेंगे, अभी मैंने जस्ट बताया था कवि था। कौन था? कवि था अमीर खुसरो। अमीर खुसरो एक कौन थे? तो अमीर खुसरो इतिहासकार था, पोएट था, संगीतज्ञ था या सभी कुछ था? बताइएगा। क्वेश्चन रिपीट हुआ है लेकिन ऑप्शन अलग है, ठीक है, क्वेश्चन रिपीट हुआ है लेकिन ऑप्शन अलग है। अमीर खुसरो कौन था? तो अमीर खुसरो मेरे दोस्तों इतिहासकार, कवि, संगीतज्ञ या उपरोक्त सभी। तो जल्दी से बता दो फटाफट से मेरे दोस्तों, अमीर खुसरो कौन था?
तो यहां पे ऑल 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 सभी कुछ आता है, ठीक है। निम्नलिखित में से दिल्ली के आठ आठ सुल्तानों का शासनकाल देखा, तो किसने आठ आठ सुल्तानों का शासनकाल देखा? मतलब आठ सुल्तान बदल गए लेकिन वो नहीं बदला। एक ही बंदा था दोस्तों जिसने आठ आठ सुल्तान अपने टाइम पर देख लिए थे, और वो था अमीर खुसरो, ठीक है। तो अमीर खुसरो ने आठ आठ सुल्तान, सात आठ सुल्तान एक साथ देखे, मतलब सुल्तान आते गए सुल्तान जाते गए, लेकिन अमीर खुसरो वहीं पर वैसे ही बना रहा। अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? तो अमीर खुसरो कवि था, किसका दरबारी कवि था? तो ये अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, शेर शाह सूरी, हुमायूं। तो जब हम इसके बारे में बात करते हैं तो ये मेरे दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी का, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि था, याद रखेंगे। अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किसके शासनकाल से संबंधित है? तो किसके शासनकाल से संबंधित है मेरे दोस्तों अमीर खुसरो? तो आंसर कर दीजिएगा, किसके शासनकाल से संबंधित है? भैया अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल से संबंधित है। इस वाले क्वेश्चन में और पिछले क्वेश्चन में अंतर नहीं है, लैंग्वेज बदली गई है बस, ठीक है, क्वेश्चन वही है। प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किसी एक को छोड़कर बाकी सबके समसामयिकी थे। मतलब अमीर खुसरो और ये बाकी तीन एक जैसे थे लेकिन एक अलग था। तो अमीर खुसरो किसके मेरे दोस्तों समान था, समकक्ष था? तो जब हम यहां पे बात करेंगे अलाउद्दीन खिलजी के तो टाइम पर था, गयासुद्दीन बलबन का भी था, लेकिन इल्तुतमिश जा चुका था, ठीक है। तो यहां पे हमारा जो आंसर बन जाएगा वो बनेगा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के समकालीन नहीं था, बाकी सबके समकालीन था, ठीक है। चलिएगा, निम्न में से किसने आसिका, नूह सिपहर, किरान उस सादेन और खजाइन उल फतू की रचना की है? तो ये चार रचनाएं जो बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूछा जाता है आसिका की रचना किसने की है मेरे दोस्तों, नूह सिपहर की रचना किसने की है? आपसे पूछा जाता है किरान उसादेन की रचना किसने की है, या फिर मेरे दोस्तों खजाइन उल फतू की रचना किसने की है। पेपर में डायरेक्टली क्वेश्चन मिलेगा इन चारों में से एक जरूर पूछा जाएगा अमीर खुसरो। ये पेपर के लिए इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, इसको लिख लेना अपने पास, ठीक है, अलग अलग करके लिख लेना। चारों अमीर खुसरो की थी, ये पेपर में आता है और ऐसा क्वेश्चन पेपर में पूछा भी जाएगा। दोस्तों इनमें से कौन सी रचना अमीर खुसरो की नहीं है? अब अमीर खुसरो की कौन सी रचना नहीं है बता दो, अभी अभी मैंने आपको पढ़ाई है। तो जब मैं अमीर उसकी खुसरो की बात करूंगा, किरान उल सादेन अभी पढ़ी है, मिफ्ताह उल फुतू ये पढ़ लीजिएगा, और नूही सिपहर ये अभी हमने पढ़ी है। तो ये क्या है मेरे दोस्तों, जब आपसे पूछा जाएगा तहकीक ए हिंद, तहकीक ए हिंद जो है ये मेरे दोस्तों किसकी नहीं है? अमीर खुसरो की नहीं है तहकीक ए हिंद, ठीक है। तो तहकीक ए हिंद नहीं है, अभी आगे मिलेगा तहकीक ए हिंद आपको देखने के लिए।
निम्नलिखित में से किसकी कौन सी रचना मेरे दोस्तों अमीर खुसरो ने नहीं की थी? तो अमीर खुसरो की कौन सी रचना नहीं है? तो तारीख है अलाई है, खजायन उल फतू है, तुगलकनामा है या ताजुल मासिर है? बताओ जल्दी से फटाफट से। ये रचना याद करनी पड़ेगी, डेली एक दो एक दो याद करोगे तभी ये मेरे दोस्तों याद होंगी। तो जब से आपसे पूछा जाएगा इसमें जो हमारी ताजुल माहिर है मेरे दोस्तों, कहां पर है? ताजुल मासिर। तो ये जो ताजुल मासिर है ये हमारी किसकी? अमीर खुसरो की नहीं थी, ठीक है। तो ताजुल मासिर जो है ये अमीर खुसरो की नहीं थी। अमीर खुसरो ने किसके विकास में आग्राम आग्रामी की भूमिका निभाई है? मतलब बता दो इसमें किसका विकास का जिम्मेदार अमीर खुसरो है? मतलब अमीर खुसरो को क्रेडिट जाता है अवधि के विकास, ब्रजभाषा, खड़ी बोली या भोजपुरी। तो मेरे दोस्तों जब हम यहां पे बात करते हैं तो खड़ी बोली के लिए, किसके लिए? खड़ी बोली के लिए अमीर खुसरो को क्या जाता है? क्रेडिट जाता है, ठीक है। चलिएगा, हिंदी खड़ी बोली का जनक किसको माना जाता है? वही क्वेश्चन है, क्वेश्चन रिपीट हो गया लेकिन क्वेश्चन बदल गया, आंसर की जगह क्वेश्चन, क्वेश्चन की जगह आंसर। तो हिंदी खड़ी बोली का जनक किसको माना जाता है? तो the one and only Amir Khusro को हिंदी खड़ी बोली का जनक माना जाता है, याद रख लीजिएगा। निम्नलिखित फारसी कवियों में से किसने अपनी कविता में भारतीय पर्यावरण का चित्रण किया है? तो कौन से फारसी कवि हुए हैं जिन्होंने भारतीय पर्यावरण का चित्रण भी दिया है अपनी कविताओं में? अमीर खुसरो ने। किसने? अमीर खुसरो ने, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। चलेगा, कोई डाउट है तो मुझे आप लोग जो है बता दीजिएगा। रेलवे क्रैकर बिल्कुल आप इसका एक बार बता दीजिएगा फिर, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, तो कोई डाउट है तो मुझे आप लोग यहां पे बता दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहां पर, ठीक है, इनमें से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा था? स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा था, जल्दी से बताएंगे फटाफट से, ठीक है। तो जल्दी से बताओ फटाफट से, ठीक है। तो जल्दी से बताओ हिंदुस्तान का तोता, तो खुद को हिंदुस्तान का तोता करने वाला मेरे दोस्तों यहां पर क्या है, ठीक है। चलिएगा, तो जल्दी से बता दीजिएगा अमीर खुसरो, ठीक है। चलिएगा, ठीक है, ओके भाई। निम्न भाई थोड़ा सा लेट आए हो तुम रेलवे क्रैकर मेरे भाई, थोड़ा सा कुछ न, दोपहर में नींद वींद का नशा है क्या? ये 255 है, पहले कह रहे 255 गलत है डी, फिर कह रहे 255 का डी होना चाहिए। भाई वहां कौन सा लगा हुआ है बताना जरा, हदी करते हो। चलिएगा आगे चलते हैं, नींद के खुमार में हो मेरे दोस्त, लेट आए हो इसीलिए सो सो करके उठ करके। अमीर खुसरो के अनुसार शतरंज का खेल कहां मेरे दोस्तों आविष्कृत हुआ था? कहां आविष्कृत हुआ था शतरंज का खेल, कौन बताएगा मेरे दोस्तों?
ठीक है, जल्दी से बता दीजिएगा मेरे दोस्तों फटाफट से। अमीर खुसरो मेरे दोस्तों के अनुसार शतरंज का खेल कहां पे आविष्कृत किया गया था? इंडिया में किया गया था अमीर खुसरो के हिसाब से। ठीक है, नया फारसी काव्य शैली सबक ए हिंदी अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता कौन है? तो सबक ए हिंदी अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता कौन है? तो दोस्तों नई फारसी काव्य शैली सबक ए हिंदी के जो जन्मदाता हैं वो अमीर खुसरो हैं। तो सबक ए हिंदी के आप लोगों के जन्मदाता अमीर खुसरो, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो। ठीक है, संगीत यंत्र तबला का प्रचलन किसने किया था? तबला का प्रचलन किसने किया था? टेस्ट है आप लोगों का, मुझे रिप्लाई करते जाओ। जिसको जिस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता नो लिखते चले जाइएगा। ठीक है, तो ये टेस्ट है आप लोगों का, तो जल्दी से बता दो संगीत यंत्र तबला का प्रचलन किसने किया? तो संगीत मेरे दोस्तों, प्रणाम पवन जी, ठीक है, तो संगीत यंत्र तबला का प्रचलन किसने किया? तबला का प्रचलन करने वाला अमीर खुसरो। निम्नलिखित में से कौन सा इतिहासकार मंगोलों द्वारा बंदी बनाया गया था? तो मंगोलों ने किस इतिहासकार को बंदी बनाया था? जल्दी से बताएंगे फटाफट से, किस इतिहासकार को मंगोलों ने बंदी बनाया था? ये टेस्ट है आप लोगों का। तो ये क्या है? अमीर खुसरो को। तो अमीर खुसरो को मंगोलों के द्वारा, किसके द्वारा? मंगोलों के द्वारा। ठीक है मेरे दोस्तों, काव्य अभिव्यक्ति के रूप में उर्दू का प्रयोग करने वाला पहला लेखक कौन था? ठीक है, तो मतलब उर्दू को पोएट्री की फॉर्म में, जो उर्दू उर्दू है ना, उर्दू उर्दू को पोएट्री की फॉर्म में लाने वाला कौन था? तो उर्दू को पोएट्री की फॉर्म में लाने वाला मिर्जा गालिब, अमीर खुसरो, बहादुर शाह जफर या फैजी। एक ही बंदा मेरे दोस्तों यहां पे बनता है, अमीर खुसरो, उर्दू को पोएट्री बनाने वाला। ठीक है, ये मेरे दोस्तों माशाअल्लाह इंशाअल्लाह मेरे दोस्तों इसको कौन था? खुसरो था। ठीक, फारसी कविता का भारतीयकरण करने वाला प्रथम कवि, फारसी कविता का भारतीयकरण करने वाला प्रथम कवि कौन था? सभी को मालूम है, अमीर खुसरो। ठीक है, तो फारसी कविता का भारतीयकरण करने वाला कौन था? अमीर खुसरो था। याद आ गया? चलिएगा, अमीर खुसरो ने किसके आदेश पर अपनी प्रसिद्ध मसनवी मेरे दोस्तों आसिका लिखी थी? तो आसिका किसके आदेश पे लिखी थी बता दीजिएगा। थोड़ी देर पहले पढ़ी थी आसिका कि अमीर खुसरो ने लिखी थी, लेकिन अब पूछ रहा है किसके आदेश पे लिखी थी। तो आदेश में मेरे दोस्तों खिजर खान, अलाउद्दीन खिलजी, रायकरण या रानी कमला देवी। तो जो खिजर खां था मेरे दोस्तों उसके आदेश पर आसिका लिखी थी। किस पर लिखी थी? आसिका लिखी थी खिजर खां पर। ठीक है, चलिएगा, अमीर खुसरो ने अपनी प्रसिद्ध मनस्वी, अगर हम इसमें पूछे हो चुका है, भारतीय संगीत न केवल मनुष्य को अपितु पशुओं को भी प्रभावित करता है, यह कथन किसका है? तो जल्दी से बता दीजिएगा फटाफट से, ठीक है, कि भारतीय संगीत न केवल मनुष्य को अपितु पशुओं को भी प्रभावित करता है, यह कथन किसका है? अमीर खुसरो का, अमीर हसन का, फैजी का, जुजवानी का। तो दोस्तों ये पशुओं को भी प्रभावित करता है, ऐसा किसने कहा था? अमीर खुसरो ने कहा था, याद रख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद है मीर हसन देहलवी किसके दरबार में थे? मीर हसन देहलवी किसके दरबार में थे? ठीक है, मीर हसन देहलवी। तो जब आपसे मीर हसन देहलवी पूछा जाएगा कि किसके दरबार में थे, तो ये भी बंदा अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में, ठीक है। मीर हसन देहलवी ये भी किसमें, हमारे अगर हम बात करेंगे तो ये हमारा मेरे दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। चलिएगा, किन्होंने अलाउद्दीन खिलजी द्वारा एक ही दिन में बड़ी संख्या में नवीन मुसलमानों का कत्लेआम करने की कार्यवाही का विवरण दिया था? तो किन्होंने अलाउद्दीन खिलजी द्वारा एक ही दिन में नवीन मुसलमानों का कत्लेआम करने की कार्यवाही का विवरण दिया था? यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपका बेहद इंपॉर्टेंट बनेगा, इसको मार्क करिएगा। इसमें मेरे दोस्तों इसामी और बर्नी है, अमीर खुसराव और अफीफ है, मेरे दोस्तों यास्य सिरहिंदी और इबन बतूता है, और अब्दुल्ला और मेरे दोस्तों आप लोगों का जो है रिज़कुल्ला मुस्ताकी, ठीक है। तो जब भी आपसे कभी पूछा जाएगा इस तरह का क्वेश्चन तो इसामी और बर्नी, कौन है? इसामी और बर्नी, याद रखिएगा, ठीक है। तो नवीन मुसलमानों का कत्लेआम अलाउद्दीन खिलजी द्वारा करने का वर्णन इसामी और बर्नी ने दिया था, ठीक है। चलिए, जब उसने मेरे दोस्तों राजत्व किंगशिप प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा? तो ये जो बर्नी है उसने ये कहा कि जब उसने राजत्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः क्या था? स्वतंत्र था। ये बर्नी के मेरे दोस्तों बर्नी ने कथन किसके लिए कहा था? तो एक ही बंदा हमारा बचता है, ये हमारा कौन बचता है? अलाउद्दीन खिलजी। कौन बचता है? अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। चलिएगा, ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके टेस्ट के तौर पे। अगला क्वेश्चन है, विंध्याचल की पहाड़ियों को पार करने वाला प्रथम तुर्क सुल्तान कौन था? तो विंध्याचल की पहाड़ियों को पार करने वाला प्रथम तुर्क सुल्तान कौन था? बलबन, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन या फिरोज शाह तुगलक। तो एक ही बंदा था, अलाउद्दीन खिलजी मेरे दोस्तों प्रथम तुर्क सुल्तान था विंध्याचल की पहाड़ियों को पार करने वाला, ठीक।
अलाउद्दीन के आक्रमण के समय बारंगल पर किस राजवंश का शासन था? ये अलाउद्दीन है, इसने बारंगल पर क्या कर दिया? आक्रमण कर दिया। तो इस बारंगल का राजवंश का शासन किसके पास था? चोल, चालुक्य, काकतीय या यादव? ठीक है, तो जब हम यहां पे बात करेंगे तो ये मेरे दोस्तों काकतीय, तो काकतीय राजवंश का शासन था बारंगल पर। ठीक है, जब अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। 1303 में काकतीय शासकों की सेना ने निम्न में किसकी सेना का बारंगल में परास्त किया? अभी बारंगल में जो आक्रमण हुआ इसमें हुआ क्या था? ठीक है, तो 1303 में हुआ, काकतीय शासकों पर हुआ। तो काकतीय शासकों ने निम्न में किसकी सेना को बारंगल में परास्त कर दिया था? तो एक ही बंदा बचता है, पिछले क्वेश्चन से रिलेट कर लोगे, अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, तो अलाउद्दीन खिलजी को परास्त कर दिया था बारंगल में। ठीक, घरी अथवा गृह घर गृह कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो कई बार आपको पेपर में घरी पूछा गया कि घरी क्या है, तो घरी क्या है? घर पे लगने वाला कर गृह कर है। दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो गृह कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, उसके बाद है निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने मवेशी पर कर लगाया? मवेशी मेरे दोस्तों जो कैटल होते हैं, दूध देते हैं, ठीक है, तो मवेशी पर कर लगाया अलाउद्दीन ने, बलबन ने, तुगलक या फिरोज शाह तुगलक। तो ये भी किसने लगाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने मवेशी पर कर लगा दिया था। किस पर? मवेशी पर। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने निम्नलिखित में से किस पर मेरे दोस्तों किस कर की शुरुआत की थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने कौन से कर की शुरुआत की थी? अगर आप इसके वन लाइनर नोट्स बना लोगे ना, ठीक है, अगर हम बात बना लेंगे, नोट्स बना लोगे तो ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है। ठीक है, अगर आप इन पर को क्लिक करना शुरू कर दोगे, ठीक है, तो खराज है, कनकूत है, घरी है, जकात है। तो दोस्तों जैसा कि अभी अभी पता लगा हमें, घरी मेरे दोस्तों, ठीक है, तो घरी जो हाउस कर है। ठीक, राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? Revenue reform. रेवेन्यू रिफॉर्म मतलब ऐसे नियम कानून बना दिए कि रेवेन्यू आने लगा, रेवेन्यू रेगुलर आने लगा। तो रेवेन्यू मेरे दोस्तों कर किसने चलाया था? गयासुद्दीन तुगलक ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने या फिरोज शाह तुगलक ने। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम मेरे दोस्तों ये कर किसने, मतलब ये जो रिफॉर्म था ये किसने दिया था, तो ये हमारा अलाउद्दीन खिलजी ने। आप कहते हैं ना इकोनॉमिक रिफॉर्म, नए नए टैक्सेस लेकर के आया था, तो वो सारी चीजें। ठीक है, बाजार विनिमय प्रणाली किसके द्वारा आरंभ की गई थी? मार्केट रेगुलेशन सिस्टम, मतलब मार्केट को रेगुलेट करने का जो सिस्टम है उसको किसके द्वारा, ठीक है। तो जब भी मार्केट रेगुलेशन की बात आएगी तो एक ही बंदा आएगा, अलाउद्दीन खिलजी, ए के, ठीक है, ए के बोलते रहो आप, अलाउद्दीन खिलजी को ए के बोल सकते हो, तो आपको यहाँ पे पता लग जाएगा चीजों के बारे में। ठीक, बाजार नियंत्रण प्रथा किसके किसने लागू की थी? अब भैया मार्केट रेगुलेट किया था तो बाजार कंट्रोल सिस्टम भी शुरू किया, ठीक है, बंदे बैठा दिए, ठीक है, तो ये अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, मार्केट कंट्रोल सिस्टम भी अलाउद्दीन खिलजी, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी अलाउद्दीन खिलजी के बाजार नियंत्रण से संबंधित नहीं था? तो कौन सा अधिकारी जो है वो बाजार नियंत्रण से संबंधित नहीं था, ठीक है, सहना ए मंडी, दीवाने रियासत, बरीद ए मंडी, दरोगा ए मंडी। मतलब जब बाजार को बाजार को नियंत्रण कर लिया गया तो अलग अलग तरह के मेरे दोस्तों पद बना दिए गए, उसमें से तीन पद आपके सामने हैं, जो एक नहीं है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो ये सहना ए मंडी, दीवाने रियासत, बरीद ए मंडी, तो यहां पे दरोगा ए मंडी आप लोगों का नहीं था, याद रखिएगा, ठीक। चलिएगा, बाजार के अधीक्षक को, अब देखो इनको हम इवेल्युएट करेंगे एक एक को। बाजार के अधीक्षक को क्या कहा जाता था? जो मार्केट सुपरिटेंडेंट होता था उसको क्या कहा जाता था? मार्केट सुपरिटेंडेंट को, तो मार्केट सुपरिटेंडेंट को सहना ए मंडी, ठीक है, सहना ए मंडी मार्केट सुपरिटेंडेंट का कहा जाता था। निम्नलिखित में से बाजार सुधार लागू किए गए, तो जल्दी से बताओ मार्केट रिफॉर्म किसके द्वारा लागू किए गए? मार्केट रिफॉर्म, मार्केट रिफॉर्म किसके द्वारा लागू किए गए? तो मार्केट रिफॉर्म जो है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा आप लोगों के जो है लागू किए गए, ठीक है। निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी? तो सार्वजनिक मेरे दोस्तों मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी बलबन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, फिरोज शाह तुगलक ने या मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो क्या की थी? सार्वजनिक वितरण प्रणाली मेरे दोस्तों, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है। चलिएगा, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम किसने शुरू किया था? तो ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। दीवान ए मुस्त खराज की स्थापना किसने की? दीवान ए मुस्त खराज, दीवान ए मुस्त खराज की स्थापना किसने की थी? तो दीवान ए मुस्त खराज की स्थापना भी अलाउद्दीन खिलजी ने की थी, ठीक है। दीवान ए मुस्त खराज का संबंध किससे था? दीवान ए मुस्त खराज का संबंध किससे था? तो दीवान ए मुस्त खराज का संबंध था भू राजस्व से, लैंड रेवेन्यू से। किससे? लैंड रेवेन्यू से, दीवान ए मुस्त खराज, ठीक है, लैंड रेवेन्यू से इसका मतलब था। दीवान ए मुस्त खराज विभाग की स्थापना क्यों की गई थी बताइएगा। अब तो पूरा क्वेश्चन आपको पता लग गया, तो 287 बता दो क्यों की गई थी, आंसर कर दो क्यों की गई थी, आंसर कर दो जल्दी से फटाफट से। तो क्यों की गई थी?
जल्दी से बता दो क्यों की गई थी। तो दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो जब आपसे पूछा जाएगा जागीरदारों की शक्ति को कुचलने के लिए, ठीक है, कृषि विभाग में सुधार करने के लिए, यह भी गलत है, यह भी गलत है, डाक व्यवस्था को बकाया लगान की वसूली के लिए, बिल्कुल, तो यहां पे डी ऑप्शन आ जाएगा, बकाया लगान की वसूली के लिए। ज्यादातर लोग बी बता रहे हैं, भाई बी नहीं आएगा, बी तो कृषि विकास विभाग में सुधार के लिए था, मुस्तखराज विभाग तो क्या था, राजस्व के लिए था, टैक्स लेने के लिए था, ठीक है, बी नहीं होगा। लैंड रेवेन्यू, लैंड रेवेन्यू क्या होता है, भू राजस्व। भू राजस्व कब आएगा, जब भैया बकाया लगान वसूल किया जाएगा, डी ऑप्शन होगा। चलिएगा, ठीक है। निम्नलिखित मुस्लिम सुल्तानों में से किस एक ने मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया था? ठीक है, तो मूल्य नियंत्रण पद्धति क्या थी आप लोगों की, जिसके अंदर मतलब बाजार की जो चीजें थी उनकी कीमत को नियंत्रित करना था, उनकी जो कीमत थी उनको कंट्रोल करना था। इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, शेर शाह सूरी। तो जब मैं यहां पे बात करता हूं मेरे दोस्तों तो आंसर आता है अलाउद्दीन खिलजी। मार्केट को कंट्रोल किया था, मार्केट प्राइस को कंट्रोल किया था, ठीक है। सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना किसने की? तो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट की स्थापना किसने की? पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट की स्थापना किसने की थी? तो public work department Balban, Iltutmish, Alauddin Khilji या मेरे दोस्तों फिरोज शाह तुगलक। तो जब मैं यहां पे बात करूंगा तो ये है फिरोज शाह तुगलक। क्या है? फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है। तो किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने की थी, ठीक है। चलिएगा, सल्तनत काल के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम सिंचाई कर लेना प्रारंभ किया? सिंचाई कर। तो दोस्तों अब आ गया सिंचाई कर। पहले हमने गृह कर पढ़ा था, तो गृह कर जब हमने पढ़ा था वो मैंने आपको बता दिया। अब हम सिंचाई कर पे आ गए हैं और सिंचाई कर को लेना शुरू किया था फिरोज शाह तुगलक ने। गृह कर लेना शुरू किया था अलाउद्दीन ने, लेकिन सिंचाई कर लेना शुरू किया था फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है। मेरे दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा सर्व कर किस पर लगाया जाता था, तो ये बता दीजिएगा मेरे दोस्तों, श्रब कर किस पे लगाया जाता था? तो श्रब कर जो लगाया जाता था सिंचाई पर, मतलब सिंचाई पर जो लगने वाला कर था उसका नाम क्या था? श्रब कर। क्या था? श्रब कर। तो श्रब कर जो था सिंचाई पर लगने वाला कर था, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा, हक ए शर्ब अथवा सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो आपको कर का नाम भी पता लग गया, सिंचाई कर भी पता लग गया, सुल्तान का नाम भी आपको मालूम है क्योंकि हम पढ़ चुके हैं, फिरोज शाह तुगलक सुल्तान का नाम है। निम्नलिखित में क्या फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित नहीं था?
तो फिरोज शाह तुगलक ने कौन सी चीज को स्थापित नहीं किया था? दीवाने खैरात, दीवाने मुस्तखराज, दीवाने बंदनगान या दारुल सफा। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा तो दीवान ए मुस्तखराज तो इसने नहीं किया था, ये तो हम इससे पहले पढ़ रहे थे अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर, तो इसको गलत कैसे करोगे? अभी तो हमने दीवान ए मुस्तखराज को पढ़ा था, याद रखिएगा। दिल्ली का कौन सा सुल्तान दान दक्षिणा के बारे में काफी ध्यान रखता था और इसके लिए उसने एक विभाग दीवाने खैरात, तो दीवाने खैरात दान दक्षिणा के लिए बनाने वाला कौन था? फिरोज शाह तुगलक। तो जो फिरोज तुगलक था वो दीवान ए खैरात स्थापित किया था उसने, ठीक है, दान दक्षिणा के लिए दीवान ए खैरात। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला भारत का पहला शासक कौन था? तो यहां पे आएगा फिरोज शाह तुगलक, हज की व्यवस्था करने वाला पहला शासक था, ठीक है। ब्राह्मणों पर जजिया लगाने वाला, ब्राह्मणों पर जजिया लगाने वाला दिल्ली सुल्तान कौन था? ठीक है, ब्राह्मणों पर जजिया लगाने वाला, तो जब ब्राह्मणों पर जजिया की बात आएगी तो मेरे दोस्तों कौन आएगा? फिरोज शाह तुगलक का नाम आएगा। दिल्ली के किस सुल्तान ने इस उद्देश्य से एक अनुवाद विभाग की स्थापना की कि उसने दोनों संप्रदायों के लोगों में एक दूसरे के विचारों को समझ बेहतर हो सके? सुनिएगा ध्यान से, ये दिल्ली है, दिल्ली का वो सुल्तान कौन सा था जिसने एक अनुवाद विभाग की स्थापना कर दी? उससे क्या होगा कि दो संप्रदाय हैं, दोनों की बोली अलग अलग है, उनके लोगों में एक दूसरे के विचार को बेहतर तरीके से समझा जा सके। तो ये मेरे दोस्तों क्या है? फिरोज शाह तुगलक। क्या है? फिरोज शाह तुगलक। चलिएगा, किस सुल्तान ने प्रथम बार हिंदू धर्म ग्रंथों का फारसी भाषा में अनुवाद कराने का कार्य प्रारंभ किया था? तो हिंदू धर्म का फारसी भाषा में अनुवाद कराने का कार्य किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किया था, ठीक है, या इल्तुतमिश ने, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक। तो दोस्तों ये कौन था? फिरोज शाह तुगलक ने हिंदू धर्म ग्रंथों का फारसी भाषा में अनुवाद का कार्य प्रारंभ किया था। दिल्ली का कौन सा सुल्तान अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया गया था? ठीक है, तो दिल्ली का कौन सा सुल्तान अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया था भैया? तो अशोक स्तंभ सभी ने देखा है, दिल्ली कौन लेकर के आया था? फिरोज शाह तुगलक ही दिल्ली लेकर के आया था। ये रहा फिरोज शाह तुगलक, ठीक है, तो फिरोज शाह तुगलक ही अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया था, ठीक है।
टोपरा और मेरठ के दो अशोक स्तंभ दिल्ली कौन लाया था? तो जल्दी से बता दो, टोपरा और मेरठ से दो अशोक स्तंभ कौन दिल्ली लाया था? तो अशोका पिलर थे आपके, दिल्ली लाए था कहां से? मेरठ से, टोपरा से। कौन है बंदा? वही बंदे का नाम है फिरोज शाह तुगलक है, याद रखेंगे। तो सौ क्वेश्चन तो एक तरीके से आपके कंप्लीट हो गए, देखो, ठीक है, इसी तरह से हो पाएंगे। सौ क्वेश्चन तो आपके हो गए हैं। आगे बढ़ते हैं, बता दो सारी चीजें क्लियर हैं तो एक बार थम्स अप दिखा दो, ठीक है। चलिएगा जल्दी से बता दो फटाफट से यहां पर कि हाँ सर सारी चीजें क्लियर हैं। आंसर आंसर आंसर, कोई डाउट है बता दो एक बार, ठीक है। लाइक शेयर करते रहो। समझ में आ रहा है? तो इतिहास के सौ कंप्लीट कर लिए हमने। अच्छा जी, कमेंट करो, चलो कमेंट पढ़ लेते हैं, किसी का कोई डाउट है तो। ऑल इज वेल। एक बजे किसी की क्लास तो नहीं है? आगे आ जाओ, चलेगा, बढ़िया है, शानदार है। चलिएगा जल्दी से, कौन से का आंसर होगा आप कमेंट कर देना मुझे, पवन कुमार, ठीक है, कौन से के बारे में बात कर रहे हैं। चलो चले फिर आगे, लाइक वाइक शो कर दो एक बार। चलो चलो आगे बताता हूं, रुको, हज यात्रा को खोल लेते हैं अभी। कहां गया क्वेश्चन? हज यात्रा कहां गई भाई? हज यात्रा कोई दिक्कत नहीं, देख लेते हैं। हज यात्रा कहां गई? कौन से नंबर क्वेश्चन था बता सकते हो? क्वेश्चन नंबर बताना एक बार, अभी देख लूंगा मैं, ठीक है, अभी बता दिया जाएगा आपको। दो सौ पिचानवे के करीब, ठीक है। देखो ध्यान से समझिएगा कि who was the first Indian rural to arrange Hajj at the cost of the state, ठीक है दोस्त, ये मेरे ख्याल से फिरोज शाह तुगलक के ही उसमें हुई थी, मतलब मुझे जहां तक याद है, ठीक है। फिर भी एक बार आप कह रहे हो तो मैं इसको रीचेक करूंगा, ठीक है, लेकिन जहां तक मुझे है वो फिरोज शाह तुगलक ही है, तो हम इसको रीचेकिंग में डाल देते हैं, ठीक है। रीचेकिंग, रीचेकिंग में हमने इसको डाल दिया तो वहां पे हो जाएगा।
चलिएगा, मुझे तो फिरोज शाह तुगलक ही है, ठीक है, तो लेकिन एक बार फिर भी इसको रीचेकिंग में डाल दिया है, ये आपका जो है बता दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो सौ पिचानवे है, ठीक। चलिएगा आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे अब, ठीक है, आ जाओ फटाफट से। किस सुल्तान ने अशोक के विशाल पत्थर स्तंभ को सोने का स्तंभ कहा था, बताइएगा मेरे दोस्तों, ठीक है। तो यहां पर क्या है, अशोक के विशाल पत्थर स्तंभ को सोने का स्तंभ कहा था फिरोज शाह तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोधी। दोस्तों तो जब आपसे पूछा जाएगा अशोक के विशाल पत्थर को, विशाल पत्थर स्तंभ को सोने का स्तंभ कहा था, फिरोज शाह तुगलक ने कहा था, ठीक है। चलिएगा, किस सुल्तान ने शिक्षा में व्यवसायिक पाठ्यक्रम लागू किया था मेरे दोस्तों? तो जल्दी से बताएंगे, व्यवसायिक जो हमारा पाठ्यक्रम था उसको लागू करने वाला कौन था? तो फिरोज शाह तुगलक ही मेरे दोस्तों, फिरोज शाह तुगलक ही व्यवसायिक जो हमारा क्या कहते हैं पाठ्यक्रम है उसको लागू करने वाला था। किस सुल्तान को खलीफा से सैयद उस सलातीन की पदवी प्राप्त हुई थी? तो खलीफा से सैयद उस सलातीन की पदवी प्राप्त किसने की थी? तो मेरे दोस्तों ये भी हमारी फिरोज शाह तुगलक है, सैयद उस सलातीन की पदवी खलीफा से, ठीक है। दिल्ली के किस सुल्तान का अपना संस्मरण लिखा था मेरे दोस्तों, मेमोरियर, जैसे प्रियंका चोपड़ा का मेमोरियर है अनफिनिश्ड, सुरेश रैना का मेमोरियर है क्या, बिलीव। तो वैसे ही किसने मेरे दोस्तों अपना मेमोरियर लिखा था? तो मेमोरियर अर्थात अपनी जीवनी मेरे दोस्तों फिरोज शाह तुगलक ने अपनी जीवनी लिखी थी। दोस्तों एक है फुतुहात ए फिरोज शाही, ये किसने लिखी है? फुतुहात ए फिरोज शाही, तो फुतुहात मेरे दोस्तों ए फिरोज शाही इसको किसने लिखा है? तो इसको भी लिखने वाला जिसका हम जिक्र कर रहे थे फिरोज शाह तुगलक है। तो देखिएगा क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही कि भैया संस्मरण लिखा, संस्मरण का नाम बताइएगा, ठीक है। तो ये चीज आपको जो है ध्यान में रखनी है। ये क्वेश्चन इस तरीके से आपको सिखाने के लिए है ताकि क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की जरूरत ना पड़े और उससे लगा हुआ क्वेश्चन उसके आगे ही आपको मिल जाए, ठीक है। तो यहां पे क्वेश्चन नंबर ज्यादा है क्योंकि क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद है किस रचना का श्रेय स्वयं सुल्तान फिरोज शाह तुगलक को दिया जाता है? तो किस रचना का मेरे दोस्तों, जब आपसे पूछा जाएगा तो मेरे दोस्तों फुतुहात ए फिरोज शाही। अब यही क्वेश्चन आपको क्या एक्सप्लेन करने की जरूरत थी? बिल्कुल भी नहीं। यही क्वेश्चन चार तरीके से पूछ लिया।
अब तो उसमें सारी जो उसकी न्यूज थी वो कवर अप हो गई है। तो यही आप लोगों का जो है टेस्ट टाइप है। वह कौन शासक था जिसने एक सैनिक निरीक्षक लिपिक को घूस देने के लिए सोने का सिक्का दिया था? तो दोस्तों देखिएगा, सैनिक निरीक्षक लिपिक को जो हमारा सोल्जर क्लर्क था, घूस देने के लिए सोने का सिक्का दिया था। तो फिरोज शाह तुगलक ने ही घूस के तौर पर सोने का सिक्का दिया था। किस सल्तनत के शासक ने प्रशासन में स्वयं घूसखोरी को प्रोत्साहित किया था? अब वही क्वेश्चन आगे रिलेट हो गया। तो घूसखारी को, घूसखोरी को प्रोत्साहित कौन कर रहा था? फिरोज शाह तुगलक ही घूसखोरी को प्रोत्साहित कर रहा था। फिरोज शाह तुगलक ने उपज का एक बटा दस भू राजस्व के रूप में कहां से वसूल किया? तो जो तुगलक था उसने एक बटा दस भू राजस्व जो है वो कहां से वसूल किया था? उसरी भूमि से। कहां से? उसरी भूमि से भू राजस्व का एक बटा दस रूप वहां से मेरे दोस्तों करता था। ठीक है, चलिएगा, तो ये चीज था। फिरोज तुगलक ने क्या किया था भैया? जो फिरोज तुगलक है हमारा, उसने क्या किया था? जागीर प्रथा को पुनर्स्थापित किया, हिंदुओं के प्रति उदार नीति अपनाई, सिंध को खोया, मंगोलों से युद्ध किया। तो जो फिरोज तुगलक था उसने जागीर प्रथा को, जागीर प्रथा को पुनर्स्थापित किया था। क्या किया था? पुनर्स्थापित किया था। किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए उपाय किए? फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए जो उपाय किया था फिरोज शाह तुगलक ने। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक ने फलों की गुणवत्ता को सुधारने के लिए मेरे दोस्तों क्या है आप लोगों का जो है इसने एक उपाय किया था। अब कोई भी क्वेश्चन फिरोज शाह का, पूरा फिरोज शाह अगर आपने पढ़ लिया एक साथ, इतना फिरोज शाह नहीं मिलेगा मेरे दोस्तों। ठीक है, चलिएगा, तो ये सारी की सारी चीजें। पवन, मैं क्वेश्चन छुड़वाना नहीं चाहता दोस्त, ठीक है, इसीलिए मैंने सोचा कि कोई भी क्वेश्चन छूटे ना, एक बार बच्चों के आसपास आ जाए, बच्चों के माइंड में आ जाए कि हाँ ऐसा भी क्वेश्चन है, तो सारे दिल्ली सल्तनत के लगभग लगभग क्वेश्चन साथ रख दिए। ठीक है, चलिएगा, ओके। उसके बाद है, किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? सबसे अधिक गुलाम किसके दरबार में थे बताओ? तो सबसे अधिक गुलाम जो थे किसके दरबार में थे? फिरोज शाह तुगलक के दरबार में थे। ठीक है, अभी तो टेस्ट भी लूंगा ना किसी दिन को, अभी टेस्ट नहीं ले रहा क्योंकि एक साथ रखे हुए हैं इसलिए टेस्ट नहीं ले रहा। ठीक है, चलिएगा। कौन दासों का शौकीन था? तो दासों का शौकीन कौन था भैया बता दो। अब सबसे ज्यादा दास कहां रखे थे? वही दासों का शौकीन होगा ना जिसके पास सबसे ज्यादा दास थे। तो ये फिरोज शाह तुगलक दासों का शौकीन था। अब जो आदमी जिस चीज का शौकीन होता है, ठीक है, चलिएगा।
दासों के देखभाल हेतु फिरोज शाह तुगलक ने किस विभाग की स्थापना कर दी थी? तो एक विभाग भी मेरे दोस्तों स्थापित कर दिया था, बाद में बलबन आएगा जब इसको मिटाएगा विभाग को। तो ये मेरे दोस्तों क्या था? दीवाने बंदगान, ठीक है, जो हमारा दीवाने बंदगान, ठीक है, ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है। ये फिरोज शाह तुगलक ने इसकी स्थापना कर दी थी, ठीक है। चलिएगा, बंदों का दीवाना था तो यही बना दिया था इसने। दोस्तों मध्यकालीन, ये मध्यकालीन है, मध्यकालीन भारतीय राजाओं के संदर्भ में कौन सा सही है? तो बलबन ने अपनी सेना के घोड़ों को दागने की पद्धति शुरू की, एक ये है आपका, बलबन ने अपनी सेना के घोड़ों को दागने की पद्धति शुरू की। अलाउद्दीन खिलजी ने पहले एक अलग आरिज विभाग स्थापित किया। मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली की गद्दी पर, ठीक है, सोचा कि उसके चाचा बैठे, ठीक है, और फिरोज तुगलक ने गुलामों का एक अलग विभाग स्थापित किया। अब क्या पूछना चाह रहा है ये कि कौन सा सही है मेरे दोस्तों, और सही कौन सा है? तो यही तो है ना, गुलामों का विभाग किया था अलग से। पहले ए बता के डिलीट कर लिया बच्चों ने, अब डी आया तो देखते रह गए। चलिएगा, कुतुब मीनार को जैसे हम आज से देखते हैं, अंततः पुनर्निर्माण किसके द्वारा किया गया था? ठीक है, तो कुतुब मीनार का पुनर्निर्माण किसके द्वारा किया गया था सभी को मालूम है भैया, आपसे पूछेंगे फिरोज शाह तुगलक मेरे दोस्तों। किसके द्वारा? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। किस सुल्तान ने कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण कराया? मैंने आपसे मंजिल पूछी थी, तो जब मंजिल पूछी थी तो पांचवी मंजिल, और पांचवी मंजिल का निर्माण किसने कराया था? तो मेरे दोस्तों फिरोज शाह तुगलक ने अपने हिसाब से पांचवी मंजिल का निर्माण कराया था। किस राजवंश के सुल्तानों ने सामान्यतः खलीफा के नायब के रूप में अपना नाम सिक्कों पर अंकित करवाया? तो खलीफा कौन था? खलीफा कौन था मेरे दोस्तों, और उसके सिक्कों पे नाम नामित कराया था? तो आंसर आ जाएगा तुगलक ने, ठीक है। किस तुगलक सुल्तान ने स्वयं को खलीफा का लेफ्टिनेंट घोषित कर दिया था? मतलब स्वयं ही घूसखोरी था, स्वयं ही लेफ्टिनेंट घोषित करे बैठा था। तो मेरे दोस्तों एक ही बनेगा आप सभी लोगों का, बंदा कौन है? फिरोज शाह तुगलक मेरे दोस्तों, ठीक है। चलिएगा, ओके, कहीं इतना सारे क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन ना फिरोज शाह तुगलक के जब ढूंढने जाओगे ना मिलेंगे भी नहीं एक साथ, ठीक है। चलिएगा, इतिहासकार जियादुद्दीन बर्नी के अनुसार दिल्ली का आदर्श सुल्तान कौन था? तो जो जियादुद्दीन बर्नी था मेरे दोस्तों, बर्नी के अनुसार दिल्ली का आदर्श सुल्तान कौन था? तो मेरे दोस्तों फिरोज शाह तुगलक दिल्ली का आदर्श सुल्तान था जियानुद्दीन बर्नी के साथ में, ठीक है।
कौन सी कृतियां जियादुद्दीन बर्नी के द्वारा लिखी गई थी? तो जियादुद्दीन बर्नी ने किस क्या लिखा था मेरे दोस्तों? डायरेक्टली मैं आपको बता देता हूं, फतवा नहीं है, तारीख है नहीं है, तारीख है फिरोज शाही, बिल्कुल पहला पहला मैच कर दिया, फतवा है जहानदारी ये है, ठीक है। तो मेरे दोस्तों जब आपसे पूछा जाएगा तारीख है फिरोज शाही और फतवा ए जहानदारी, ठीक है, तो ये हमारी किसके द्वारा है? बर्नी के द्वारा लिखी गई है। तो दोनों को लिख दीजिएगा कि बर्नी के द्वारा है, तारीख है फिरोज शाही और फतवा ए जहानदारी, ठीक है, समझ में आ रहा है? चलिएगा, किस पुस्तक में आदर्श मुसलमान शासक के गुणों का उल्लेख किया गया है? तो किस पुस्तक में आदर्श मुसलमान शासकों के गुणों का उल्लेख किया गया है बता दीजिएगा। किस पुस्तक में आदर्श मुसलमान शासकों के गुणों का उल्लेख किया गया है? सर आपकी क्लास जल्दी से नहीं मिलती, तो मैंने एक नंबर दिया हुआ है व्हाट्सएप नंबर, वो व्हाट्सएप नंबर ये है, उस पर मैसेज कर देना, ग्रुप में सेंड कर देता हूं लिंक, वहां पर आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप अगर इस नंबर पे सेंड कर देंगे तो आपको जो है वहां पे मिल जाएगा, व्हाट्सएप कर देंगे, ठीक है। टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वहां पे भी मिल जाएगा। चैनल पुराना हो जाएगा तो फिर मिलने लगेगा, ठीक है। चलिएगा आगे है, तो किस पुस्तक ने आदर्श मुसलमान शासकों के गुणों का उल्लेख किया गया है? तो मेरे दोस्तों जो हमारा फतवा ए जहानदारी है, इसमें आदर्श मुसलमान शासकों के गुणों का उल्लेख किया गया है। सर जी 40 प्रशांत प्रगति दिन कराइएगा, 40 प्रश्न प्रगति प्रतिदिन कराइएगा। देवेंद्र थोड़ा पेपर है फिर, वरना 40 पे ही आ जाएंगे, ठीक है, तो वरना 40 ही कराएंगे, बढ़िया बढ़िया कराएंगे। थोड़ा सा मार्च का महीना निकलने दो, ठीक है, फिर 40 वाला ही मामला लेकर के आ जाएंगे, ठीक है। चलिएगा, तो किस पुस्तक ने आदर्श मेरे दोस्तों मुसलमान शासकों के गुणों का उल्लेख किया है? तो फतवा ए जहानदारी याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा, सुल्तान फिरोज तुगलक के खुतबे, मुझे पता है इतने याद नहीं होंगे, कोई दिक्कत नहीं, थोड़े से और करा देता हूं, ठीक है, फिर उसके बाद आगे देख लेंगे। तो सुल्तान फिरोज तुगलक ने खुतबे में सभी पूर्ववर्ती सुल्तानों के नाम सम्मिलित थे। निम्नलिखित नामों में कौन सा एकमात्र अवसाद था? कौन सा एकमात्र अवसाद था? ध्यान से समझिएगा, सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के खुतबे में सभी पूर्ववर्ती सुल्तानों के नाम सम्मिलित थे, निम्नलिखित में से कौन सा एक अपवाद था? ठीक है, तो मेरे दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम है, कुतुबुद्दीन ऐबक एक अपवाद था, बलबन का नाम भी था, ठीक है, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, बलबन तो पहले से ही आ रहा था, ठीक है। चलिएगा, फिरोज फिरोजाबाद, हिसार, फतेहाबाद, जौनपुर और फिरोजपुर नामक नगर की स्थापना किसने की थी? आइएगा ध्यान से। फिरोजाबाद, हिसार, फतेहाबाद, जौनपुर और फिरोजपुर नामक नगर की स्थापना किसने की थी? तो ये करने वाला फिरोज शाह तुगलक। बस फिरोज शाह तुगलक तक ही कराऊंगा, ध्यान में रख लेना, ठीक है। तो ये फिरोज शाह तुगलक था। चलिएगा, उसके बाद है जौनपुर शहर की स्थापना किसने की थी? तो मेरे दोस्तों अभी बताया है आपको, इकलौता क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। तो जब आएंगे ना जौनपुर, ठीक है, जौनपुर, अब देखो ध्यान से समझिएगा। अब आप बोलोगे कि यहां पर भी है, ठीक है, ये क्वेश्चन। अब देखो यहां पे देखो ध्यान से, फिरोज शाह मतलब फिरोजाबाद, हिसार, फतेहाबाद, जौनपुर और फिरोजपुर नामक नगर की स्थापना किसने की? फिरोज शाह तुगलक ने की। अब दोस्तों जब यहां पे आ जाएगा जौनपुर शहर की स्थापना किसने की, तो सेम फिर से वही आ जाएगा हमारा, फिरोज शाह तुगलक आ जाएगा, ठीक है। चलिएगा, किस शहर को सिराजे हिंद के रूप में जाना जाता है? ठीक है, सिराजे हिंद को, ठीक है, बिल्कुल हाँ, Earth Affairs Gaurav Chaudhary डाल दोगे तो आ जाएगा। सिराजे हिंद, तो सिराजे हिंद के रूप में किसको जाना जाता है? ठीक है, तो सिराजे हिंद फिरोजाबाद, हिसार, फतेहाबाद या जौनपुर। तो जब हम बात करेंगे यहां पर तो मेरे दोस्तों आप लोगों का जो है जौनपुर, ठीक है, सिराजे हिंद, सिराजे हिंद क्या है? जौनपुर है। दिल्ली के किस सुल्तान ने सैन्य सेवा को वंशानुगत बनाया? सैन्य सेवा को वंशानुगत बनाया तो फिरोज शाह तुगलक ने, मोहम्मद तुगलक ने, इब्राहिम शाह सरकी ने, सिकंदर लोधी ने। ठीक है, बता दो दिल्ली के किस सुल्तान ने, which sultan of Delhi made military service hereditary, मतलब वंशानुगत बना दिया। तो मेरे दोस्तों फिरोज शाह तुगलक, ये फिरोज शाह तुगलक ने परेशान कर दिया होगा ना। आज पता है क्या करना, फिरोज शाह तुगलक लिख लेना एक पेपर पे, ठीक है, और उस पेपर पे लिखने के बाद फिरोज शाह तुगलक के जो भी कारनामे हैं उन सभी को लिख लेना, बार बार पढ़ते रहना, खुद पता लग जाएगा, पूरा फिरोज शाह तुगलक एक बार में याद हो जाएगा। किस सुल्तान को अधा और विख नामक दो सिक्के चलाने का श्रेय दिया जाता है? तो दोस्तों अधा और विख चलाने का जो श्रेय दिया जाता है वो किस सुल्तान को दिया जाता है? तो यहां पर आप लोगों का फिरोज शाह तुगलक नाम के सुल्तान को ये दोनों सिक्के चलाने का श्रेय दिया जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या इतने सारे क्वेश्चन फिरोज शाह तुगलक के कभी आपने पढ़े हैं? ईमानदारी से बता दो। हर किसी के कुछ ना कुछ क्वेश्चन उसको अभी तो आंसर आपको पता है सबका फिरोज शाह तुगलक है। कभी पढ़े आपने इतने क्वेश्चन?
ठीक है, कभी पढ़े आपने? बताओ जल्दी से। हर पेपर कवर हो रहा है यहां पे, चाहे आपके पेपर में हिस्ट्री से एक क्वेश्चन पूछा जाए और चाहे आपके पेपर में हिस्ट्री से दस क्वेश्चन पूछे आए, आप करके आओगे। ठीक है, कभी आपने नहीं पढ़े होंगे इतने क्वेश्चन, केवल फिरोज शाह तुगलक से। लोग दस घंटे में हिस्ट्री खत्म करवा देते हैं, कैसे खत्म हो जाएगी, कैसे खत्म हो जाएगी? देवेंद्र जी मिक्स भी लेके आएंगे, बेफिक्र रहिएगा। ठीक है, ठीक है, चलिएगा दोस्तों। भू राजस्व की वसेलू वसूली हेतु भूमि को ठेके पर देने की प्रथा किसने शुरू की थी? तो भूमि पर ठेके, भूमि को अगर हम बात करेंगे ठेके पर देने की प्रथा किसने शुरू की थी? फिरोज शाह तुगलक ने। भूमि को मेरे दोस्तों ठेके पर देने की प्रथा, ठीक है, किसने की थी? लव गुरु पहले सीखना पड़ता ना, उसके बाद मिक्स आता है, पहले सीखना पड़ता है। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक ने। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान की उत्पत्ति हिंदू मां से हुई थी? दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान की, अच्छा ये क्वेश्चन बता दो, आंसर तो देखो आपको पता ही है, मुझे ईमानदारी से बता देना ये क्वेश्चन कौन बच्चा पहली बार पढ़ रहा है? जो पहली बार पढ़ रहा है इस क्वेश्चन को वो एक लिख दो, जो पहली बार इस क्वेश्चन को पढ़ रहा है वो एक लिख दो, और जिसने पढ़ रखा है उसको दो लिख दो। इस क्वेश्चन को लिख दो, बता दो जल्दी से, फिर मैं बताऊंगा ये कौन से पेपर में क्वेश्चन आया था। ठीक है, बताओ जल्दी से, जो इस क्वेश्चन को पहली बार पढ़ रहा है एक लिख दो। देखो अभी तक एक बच्चे को छोड़ करके सब पहली बार पढ़ रहे हैं इसको क्वेश्चन को। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस भी तो आते हैं। अब बेशक दो क्वेश्चन आए हिस्ट्री से, या तीन आए या पांच आए, लेकिन पढ़ना तो सारा पड़ेगा, नॉलेज तो सारी होनी चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों ये क्या है हमारा फिरोज शाह तुगलक है, उसकी उत्पत्ति हिंदू मां से हुई थी। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु कब हुई बता दो, मृत्यु कब हुई? जा रहा है ये, इसकी तेरहवीं कर दो। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु कब हुई? तो फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु मेरे दोस्तों आप लोगों का तेरह सौ अठासी में। कब? तेरह सौ अठासी में इसकी मृत्यु हुई। तेरह सौ अठासी ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत का अगला सुल्तान कौन बना था? दिल्ली सल्तनत का, ठीक है, अगला सुल्तान कौन बना था बताइएगा जल्दी से। ठीक है, तो कौन बना था अगला सुल्तान जी फिरोज शाह तुगलक के जाने के बाद में? गयासुद्दीन तुगलक शाह टू। तो गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है, तो ये क्या है मेरे दोस्तों? गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक। कौन बना? गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था बताइएगा। फूल चढ़ाएंगे, चलो फूल चढ़ा दो एक बार जल्दी से, फूल चढ़ा दो, फूल फूल चढ़ा दो इसके ऊपर, लाइक वाइक भी कर दो, फूल भी चढ़ा दो। ठीक है, बताओ जल्दी से सारे लोग, आगे आगे आ जाओ, फूल चढ़ा दो एक बार। ठीक है, तो तुगलक वंश का अंतिम कौन था मेरे दोस्तों? जो तुगलक राजवंश का कौन था? नसीरुद्दीन। ठीक है, नसीरुद्दीन मोहम्मद तुगलक राजवंश का अंतिम शासक था। ठीक है, फूल चढ़ गए भैया उस पर, तेरहवीं हो गई उसकी, हो गई ना, मजे आ गए भाई। बहुत मेहनत लगती है इस कंटेंट को ढूंढने में भी। ठीक है, वो तो ये कंटेंट कुछ पहले से मैंने सर्च में रखा हुआ था, बहुत सारे प्रश्न पहले से सर्च में रखे हुए थे। ठीक है, चलो आगे आ जाओ। तैमूर भी आ गया। तैमूर, तैमूर ने किसके काल में भारत पर आक्रमण किया और दिल्ली को लूटा? आ गया ना तैमूर। तो तैमूर ने दिल्ली को लूटा और आक्रमण किया सैफ अली खान के खान में, सैफ अली खान के टाइम पे। तो जल्दी से बता दो मेरे दोस्तों यहां पर। ठीक है, अच्छा भोज शुरू करना है। तो दोस्तों नसीरुद्दीन महमूद के टाइम पर तैमूर ने आक्रमण किया और दिल्ली को लूटा था। ठीक है, चलिएगा, सैफ अली खान के टाइम पे नहीं लूटा था। ठीक, तैमूर लंग ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया? तो तैमूर ने कब आक्रमण किया भाई? तैमूर ने आक्रमण कब किया था? जल्दी से बता दो, तैमूर ने आक्रमण कब किया था? आंसर कर दीजिएगा। तो तैमूर का आक्रमण था तेरह सौ अट्ठानवे मेरे दोस्तों एडी में। ठीक है, तो तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर ने आक्रमण किया था। तैमूर, तैमूर, तैमूर। ठीक है, चलिएगा, किस राजवंश के अंतर्गत विजारत का सर्वाधिक विकास हुआ? ठीक है, चलो यहीं पे छोड़ते हैं इसको, कल कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, मेरे ख्याल से कल कंटिन्यू करना चाहिए अब। ठीक है, बच्चे जाने शुरू हो गए, उनकी क्लास विलास हो गई होगी। ठीक है, तो लगभग 125-30 क्वेश्चन मैंने करा दिया आपको आज। कल करा जाए, जैसा आपका हो, मैं आज भी कर लूंगा, कल करा जाए बता दीजिएगा, कल करा जाए। इस वीक में हिस्ट्री खत्म करनी है। ठीक है, पढ़ोगे घर जाकर के, कल करते हैं इसको कल। ठीक है, लाइक वाइक कर देना, कल करते हैं, लेकिन पढ़ लेना आज वाला जाकर के, नहीं पढ़ोगे तो भूल जाओगे सारा। ठीक है, तो आगे आ जाओ फटाफट से, जल्दी से, शानदार तरीके से, ठीक है। ये क्वेश्चन होमवर्क में कर लेना आज, तो होमवर्क में कर लेना, होमवर्क में, होमवर्क में कर लेना, ठीक है। चलिएगा आगे आ जाओ। तो ये है हमारा, कोई डाउट वगैरह है तो बता देंगे, ठीक है, कर लेना। तुगलक तुगलक हो गया आज, क्या हो गया, तुगलक तुगलक हो गया, ठीक है पवन कुशवाहा जी, ठीक है। मिक्स क्वेश्चन लेके आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आंसर सबको पता ही लग रहा था, ठीक है, आंसर सबको पता ही लग रहा था, तो कोई दिक्कत परेशानी हो तो बता देंगे, ठीक है। चलिएगा, ओके, बाय बाय है, टाटा है। मिक्स क्वेश्चन रख लेंगे, कल आएंगे मिक्स क्वेश्चन लेकर के, कल आना मिक्स क्वेश्चन लेकर के, लाइव टेस्ट रखते हैं, ठीक है। चलिएगा, tata bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।